eduseeker में आप सभी का स्वागत है। तो फाइनली जिसका वेट कर रहे थे, इतने मैसेजेस और इतनी डिमांड थी कि पूरे टेन यूनिट्स के Revision Notes लेकर आए जाएं, वो आज हम आपके सामने लॉन्च करने जा रहे हैं। तो ऐसा पहली बार है हमने पूरे टेन यूनिट्स की एक हाईली ऑर्गेनाइज्ड Ebook तैयार की है, जिसमें यूनिट वन से लेकर यूनिट टेन से सब्जेक्ट वाइज, जिसमें सारे रिवीजन के नोट्स मिल जाएंगे। क्योंकि टाइम कम है और एग्जाम पास है, सारे नोट्स जो है रिवीजन फॉर्मेट में मिलेंगे, डिटेल्ड में नहीं जाएंगे, रिवीजन में जो जो जरूरी फैक्ट्स हैं वही कवर करेंगे। तो हर यूनिट में जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे उनको कवर किया गया है, और उनको कवर भी कैसे किया गया है, चार्ट के फॉर्मेट में कवर किया है। जैसे मेजर थिंकर्स होंगे, डब्ल्यू पी टी, I P T के, I R के, इन सभी को चार्ट के फॉर्मेट में आपको मिल जाएगा। डब्ल्यू पी टी, I P T या और थिंकर्स की बुक्स को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाने के लिए आता है, इसको भी चार्ट फॉर्मेट में आपको मिल जाएगा, सारे ऑर्डर्स में मिलेंगे। सिमिलरली एग्रीमेंट्स, ट्रीटीज़ पूछी जाती है, वो भी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको मिल जाएंगी। और गवर्नमेंट की स्कीम्स एंड पॉलिसीज सारी क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में भी आपको मिल जाएंगी। मेजर जजमेंट्स होंगी, अमेंडमेंट्स होंगे, आर्टिकल्स होंगे, 2023 तक अपडेटेड ये Ebook आपको मिलेगी। तो कुछ भी इंपॉर्टेंट अगर आप सोच सकते हो वो इस Ebook में मैंने कवर करने की कोशिश की है। आप कहोगे कि सर क्या इसमें कंपैरेटिव की अप्रोचेस है? यस, इसमें वो है। आप पूछोगे सर क्या इसमें I R की थ्योरीज को शॉर्ट में करके दिया गया? मैं कहूँगा यस, I R की थ्योरीज को भी शॉर्ट में करके दिया गया। आप पूछोगे सर क्या पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के थिंकर्स थ्योरीज कवर है? यस, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की लगभग सारी थ्योरीज इसमें कवर है शॉर्ट में। तो क्या क्या कवर किया गया है, कैसे कवर किया गया है, ये सभी आपको मैं दिखाऊंगा जब हम बुक की टेस्ट ड्राइव लेंगे आज। इससे पहले लेकिन ये भी देख लेते हैं कि लास्ट फाइव ईयर की PYQ की बुक को भी हमने आज ही लॉन्च कर दिया, इसी के साथ ही दे रहे हैं, जिसमें हमें 2018 से लेकर 2022 तक सभी PYQ, यानी नेट का जो न्यू सिलेबस जब लॉन्च होता है ना, वो होता है 2018 में, वहाँ से लेकर अब तक के जितने भी क्वेश्चन आ रखे हैं उन सभी को हमने यूनिट वाइज कवर कर दिया है। यानी वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट के क्वेश्चन अलग मिलेंगे, इंडियन पॉलिटिकल थॉट के अलग, I R के अलग, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के अलग, यूनिट वाइज जो है आपको मिल जाएंगे। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है सबकी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन दी है। आप कहोगे सभी लोग डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन की बात करते हैं, यहाँ पर डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन का मतलब समझ लीजिए क्या है। वो ये है कि सिर्फ करेक्ट ऑप्शन को ही एक्सप्लेन नहीं किया गया है, जो उसके साथ आसपास इनकरेक्ट ऑप्शन है उनको भी एक्सप्लेन किया गया है। इसे कहते हैं PYQs का पोस्टमार्टम करना, और हमने वो किया है इस बुकलेट में। तो इस तरह से अगर PYQ को सॉल्व करोगे, मजाल है आप गलती खा जाओगे एग्जाम में। तो PYQ का पोस्टमार्टम इस Ebook में हो रखा है, इसलिए ये क्विक रिवीजन के लिए आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। आपने सीधा ही बस स्क्रॉल करके इसको रीड करते जाना है और आपका जॉब जो है डन हो जाएगा। चलिए हम टेस्ट ड्राइव चलते हैं, दोनों Ebooks को देखते हैं एक एक करके। तो जैसे ही आप हमारी वेबसाइट पे विजिट करेंगे तो यहाँ पर आपको ये बल्क पैकेज वाली जो ऑप्शन है, यहाँ पर दोनों Ebook का पैकेज मिल जाएगा बना बनाया, ठीक है। और इसका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगा।
यहाँ पर क्लिक करके आप इसको परचेज़ कर सकते हो। परचेज़ करने से पहले आपकी लॉगिन आईडी पूछेगा, अगर आपने क्रिएट कर रखी है तो कर लीजिए, नहीं तो sign in with Google simply कर सकते हैं। तो लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपकी प्रोफाइल पिक आ जाएगी, यहाँ से आप परचेज़ कर सकते हो और पेमेंट गेटवे जो है आपके लिए यहाँ पर खुल जाएगा, जहाँ पर आप पेमेंट कर सकते हो। जो भी मेथड यूज़ करना चाहते हो वो कर सकते हो, net banking, debit card, credit card, UPI, कुछ भी कर सकते हो। पेमेंट कंप्लीट करने के बाद आपको ये पेज दिखाई देगा थैंक यू वाला, और यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हो गो टू कलेक्शन में जाकर आप अपनी ई बुक्स को देख सकते हो, या सिंपली या यहाँ पर भी जाकर आप अपनी प्रोफाइल में जो भी हमसे परचेज़ करते हो वो आपकी माई कलेक्शन में जाता है। तो यहाँ पर गया, जो मैंने पीडीएफ बाय की होंगी वो सारी यहाँ पर आ जाएंगी। तो चलिए फर्स्ट ई बुक जो है जिसमें टेन यूनिट्स कवर है उसको देखते हैं खोलकर। तो ये हमारी ई बुक हमारे सामने खुल गई है और आप कंटेंट देख सकते हो कि कैसे हमने बनाया है कि क्लिकेबल है। कोई भी कंसेप्ट को आपने देखना है फटाफट क्लिक करके वहाँ पर आप पहुँच सकते हो, देख सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं कंपैरेटिव पॉलिटिक्स की अप्रोचेस को देखना चाहता हूँ, जैसे यहाँ पर क्लिक करूँगा कंपैरेटिव पॉलिटिक्स की अप्रोचेस आ जाएगी, मेन थिंकर्स, उनके बुक्स और साथ में उनकी बुक्स की डेट्स भी आ जाएंगी। और भी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमने साथ में हाईलाइट कर दिए हैं फैक्ट्स, सारी बुक ऐसे ही फॉर्मेट में चलेगी। जो जो PYQ में क्वेश्चन पूछे जा रखे हैं, यानी जेम्स ब्राइस के क्वेश्चन आ रखे हैं 2019 के PYQ में, आप देख सकते हैं। तो ऐसी तरह लोवेल के भी आ रखे हैं, public opinion and popular government जो बुक है वो भी पूछ रखी है आपको 2019 में। तो ऐसे आपको जो है सारा फॉर्मेट मिलता जाएगा। तो फॉर एग्जांपल और मैं देखना चाहता हूँ कि क्या क्या है इसमें। ये एक तरह से मैं आपको एक टेस्ट ड्राइव ही दे रहा हूँ बुक की कि मैं चलो रियलिज्म की थ्योरी पढ़ लेता हूँ क्या है इसमें, तो ये रियलिज्म खुल जाएगा और रियलिज्म की थ्योरी के जितने भी थिंकर्स हैं उनकी जो मेन ई बुक्स है वो भी आ जाएगी। साथ में आपको ये भी हाईलाइट करके मिल जाएगा कि कौन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे पॉलिटिक्स अमंग नेशन पूछा गया था 2022 की शिफ्ट वन में। तो बेसिकली हंस जे मॉर्गेंथो की ही ये बुक है। तो इस तरह से आप देख सकते हो। और वापस हम जा सकते हैं अपने कंटेंट पेज पर, ठीक है, टाइप करके। तो ये क्विकली आप इधर उधर मतलब बैक एंड फोर्थ जा सकते हो, इतना कोई दिक्कत नहीं रहेगी कि बार बार स्क्रॉल अप या डाउन करना पड़ेगा। और फिर चलते हैं हम, जैसे गवर्नमेंट स्कीम्स को मैंने पढ़ना है कि कौन कौन सी आ रखी है, तो यहाँ पर क्लिक किया तो ये मेजर गवर्नमेंट स्कीम आ गई 2014 से लेकर टिल 2022 तक, क्योंकि स्कीम्स के बारे में भी पूछा जाता है। जैसे प्रधानमंत्री जन धन योजना को पूछा गया था नेट 2022 में, तो ये कब स्कीम आई है, कौन सी मिनिस्ट्री है, इसकी शॉर्ट फॉर्म क्या है, क्या पर्पस है स्कीम का, तो यहाँ पर आपको वो भी मिल जाएगा। चलिए कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं, जैसे कि वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट के थिंकर्स को मैं देखना चाहता हूँ, उनकी बुक्स को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर को आपको एक ही पेज में सारे थिंकर्स और उनकी ई बुक्स मिल जाएंगी। तो जो पहले आप गूगल कर करके या इधर उधर से इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करते थे इन थिंकर्स और उनकी बुक्स को लेकर, वो सारे ही एक ही पेज में आपको थिंकर्स और उनकी बुक्स को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में एक ही जगह पर आपको मिल जाएंगे। तो इधर उधर भागना नहीं पड़ेगा, ये जो है बेनिफिट हमने आपको दिया है। और पॉलिटिकल प्रोसेस में भी अगर पढ़ना है कि मैंने स्टेट पार्टीज़ की लिस्ट देखनी है, नेशनल पार्टीज़ की लिस्ट देखनी है, तो ये ऐसे मिल जाएगी आपको। सिंबल भी साथ में मिल जाएंगे, फाउंडर कौन से हैं, लीडर कौन से हैं, सब मिल जाएगा इसी में। तो ये पूछे जाते होते हैं, जैसे ये सिंबल पूछ लिया गया था समाजवादी पार्टी का क्या था 2022 शिफ्ट वन में, तो ऐसे क्वेश्चन हमने PYQ के बेसिस पे ही तैयार किए हैं। चलिए, मुझे लगता है इस ई बुक की टेस्ट ड्राइव काफ़ी होती है। तो जो बेसिक बेसिक सी चीज़ें, किस तरह से नोट्स बनाएंगे, क्या फॉर्मेट है, वो आपको पता चल गया होगा। चलते हैं अब अपनी दूसरी ई बुक की तरफ, जो है PYQ को लेकर लास्ट फाइव ईयर। तो हमारी बुक खुल चुकी है और हम देखते हैं कि इसमें क्या क्या है। तो यूनिट वाइज आपको PYQ मिल जाएंगे, ठीक है। पॉलिटिकल थ्योरी के पढ़ने, वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट के पढ़ने, इंडियन पॉलिटिकल थॉट के पढ़ने, क्लिक करके आप पढ़ सकते हो, ठीक है। ऐसे आपको इस तरह से हमने PYQ तैयार किया है कि क्वेश्चन और आंसर साथ में आते जाएं, एक्सप्लेनेशन भी जो है आपको साथ में मिलती जाए। उसका आपको बेनिफिट ये होगा कि आपको बार बार नीचे रूप पे नहीं करना पड़ेगा कि पहले क्वेश्चन आए हैं फिर सभी आंसर आए हैं, तो ये एक आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। और क्योंकि टाइम कम है, इस तरह से नोट्स तैयार किए गए हैं। ओके ओके अभी मैं आपको कुछ और चीज़ें दिखाता हूँ कि मैं कैसे कह रहा था कि एक्सप्लेनेशन कैसे डिटेल है। तो कुछ एग्जाम्पल्स मैंने निकाली है समझाने के लिए आपको। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि ये क्वेश्चन आ रखा है लिस्ट वन लिस्ट टू में आपको दिए गए हैं नाम थिंकर के और यहाँ पर उनकी थ्योरीज। तो इस तरह से आपने जब इसको सिलेक्ट करना है, आंसर देखना है और आपको सारे आंसर्स में एक्सप्लेनेशन मिल जाएगी। एल्टन माओ का क्या है, हेनरी फेयोल का क्या है, ठीक है, साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी को लेकर क्या क्या कहा गया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो डिटेल्स है इसमें मिल जाएंगी। सिमिलरली एक और एग्जांपल दिखाता हूँ, जैसे कि ये आपको एग्रीमेंट पूछे गए हैं और साथ में पीएम के नाम दिए गए हैं, तो उसकी एक्सप्लेनेशन भी हमने कुछ इसी तरह से दी है कि एक एक एग्रीमेंट को हमने एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो इसे कहते हैं डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन, इसे कहते हैं PYQ का पोस्टमार्टम करना। तो इस तरह से आपकी रिवीजन ईजी भी हो जाएगी, इफेक्टिव भी हो जाएगी और फैक्ट्स भी जो है कंसोलिडेट हो जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको हमारा ये भी इनिशिएटिव जो है PYQ का लास्ट फाइव ईयर ये भी पसंद आया होगा। तो चलिए फाइनली अब बात करते हैं प्राइसिंग और अर्ली बर्ड ऑफर की। तो जो Rapid Fire Revision वाली बुक है, जिसमें हमने यूनिट वन से लेकर यूनिट टेन तक शॉर्ट में सारे नोट्स दिए हैं, उसका प्राइस सिक्स हंड्रेड रहेगा ओरिजिनली, और लास्ट फाइव ईयर PYQ की जो बुकलेट है उसका ओरिजिनल प्राइस फोर हंड्रेड रहेगा। दोनों को मिलाकर वन थाउजेंड बनता है, लेकिन ये ओरिजिनल प्राइस है, अर्ली बर्ड ऑफर नहीं है। तो अर्ली बर्ड ऑफर में आपको सिर्फ टू हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ देने होंगे दोनों ई बुक्स के लिए, अगर आप हमसे परचेज़ करते हो ट्वेंटी थर्ड फेब से पहले पहले। तो इस बार हमने हैवी डिस्काउंट दिया है अपने ई बुक्स पे, ताकि जो फाइनेंशियली चैलेंज स्टूडेंट है वो भी इन ई बुक्स को यूटिलाइज कर सके और अपना एग्जाम जो है अच्छे से दे सके। और ट्वेंटी थर्ड फेब के बाद अर्ली बर्ड ऑफर एक्सपायर हो जाएगी, उसके बाद यही सेम बुक्स आपको जो है फोर हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ की पड़ेंगी। तो अर्ली बर्ड ऑफर का आप फुल एडवांटेज लीजिए, अच्छे से इस बुक्स को पढ़ना शुरू कर दीजिए और अच्छे से एग्जाम में जब अटैम्प्ट करेंगे क्वेश्चन और हमें याद करेंगे ना कि ये तो उस ई बुक में दे रखा था फैक्ट, तो हमें बहुत अच्छा लगेगा, हमारा पर्पस अचीव हो जाएगा, अच्छे रिजल्ट आएंगे, आप भी खुश होंगे, हम भी खुश होंगे जब आप रिजल्ट को लेकर हमारे पास कमेंट करने आओगे, जहाँ टेलीग्राम ग्रुप में मुझे मैसेज करोगे तो बहुत अच्छा लगेगा। तो यही खुशियों वाला माहौल जो है हम आगे चलकर देखना चाहते हैं। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.